हेलो एंड welcome, आप सभी का स्वागत है current affairs daily by Knowledge Hub YouTube channel पर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी क्लिक कर ले ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट Current Affairs Videos आपसे कभी मिस ना हो जाए। तो आज है 23 दिसंबर 2021 और आज से जुड़ी सारी वो Current Affairs यानी करंट इवेंट्स के बारे में हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो अगर आप इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप से, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर चुका हूँ। तो बढ़ते हैं आज की वो पहली न्यूज़ जो कि है उड़ीसा के जो सीएम हैं नवीन पटनायक, उन्हों उन्होंने इनॉग्रेट किया है। एक सेकेंड होल्ड करिएगा। हाँ, तो उड़ीसा के जो सीएम है नवीन पटनायक, उन्होंने इनॉग्रेट किया है टी सेतु। अब ये टी सेतु क्या है? ये उड़ीसा के लॉन्गेस्ट ब्रिज है ओवर महानदी रिवर। आपको पता ही होगा महानदी रिवर जो है वो उड़ीसा से होते हुए बहती है, जो कि बाद में जाके बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है। तो ये कटक जो सिटी है ना, वहाँ पर ये है। तो वहीं पर टी सेतु कहकर ये लॉन्गेस्ट ब्रिज बनाया जाएगा। तो ये ब्रिज की लंबाई कहा जा रहा है कि 3.4 किलोमीटर लॉन्ग ये ब्रिज हो सकती है। तो तो ये थी उड़ीसा से रिलेटेड न्यूज़। तो उड़ीसा के जो सीएम है नवीन पटनायक ये तो आप सभी को पता ही होगा। बात करते हैं यहाँ के गवर्नर के, तो गवर्नर है यहाँ के गणेशी लाल और कैपिटल है भुवनेश्वर। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ इस इस स्लाइड से याद रखना है। तो अगली न्यूज़ है अमित शाह ने एक बुक रिलीज़ किया है जिसका नाम है सहकार संदर्भ। ये वो बुक का नाम है जो इन्होंने V A M N I C O M ये एक सेरेमनी हुआ था। कहाँ पर? पुणे में ये एक सेरेमनी हुआ था। इसका फुल फॉर्म है Vaikunth Mehta national cooperative management institute कहकर ये एक इन लोगों के द्वारा एक सेरेमनी हुआ था। वहाँ पर कहाँ पर हुआ था? पुणे महाराष्ट्र में। वहाँ पर इन्होंने शंकर संदर्भ कहकर ये जो बुक है इसे इनॉगर यानी रिलीज़ किया है। ओके, तो ये थी न्यूज़। अगली आ, बात है कि जम्मू कश्मीर ने साइन किया है, जम्मू कश्मीर की जो गवर्नमेंट है उन्होंने एक एमओयू साइन किया है। किसके साथ? यूसीबी यानी यूनिवर्सिटी कॉलेज बर्मिंघम, इनके साथ दुबई फॉर स्टूडेंट एडुकेटर।
ओके, तो गवर्नमेंट के जो सरकार है उन्होंने एमओयू साइन किया है यूसीबी दुबई के साथ, किस लिए? स्टूडेंट जो एडुकेटर हैं उनके लिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट हो जाती है क्योंकि जम्मू कश्मीर जब तीन सौ थ्री सेवेंटी जो आर्टिकल थ्री सेवेंटी हटा है उसके बाद जम्मू कश्मीर को एक जम्मू कश्मीर जो पहले जम्मू कश्मीर थी उसे जो स्टेट जम्मू कश्मीर थी उसे हटाकर उसे यूनियन टेरिटरी बनाया गया था। लद्दाख एक नॉर्थर्न पार्ट जो है, नॉर्थ ईस्टर्न जो पार्ट है उसे लद्दाख कह दिया गया है। वो आप सभी को जम्मू कश्मीर की मैप आपको पता ही होगा, इस तरह है। तो ये जो एरिया है इसे लद्दाख कह दिया गया है और ये जो एरिया है इसे Jammu and Kashmir union territory बना दिया गया है। आपको पता ही होगा कि ये जो इतना एरिया है ये एलओसी कहते हैं, यानी ये जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, ये आज़ाद हिंद, ये इस साइड की जो प्लेसेस है ये चली गई है, बट हमारे पास सिर्फ इतना ही है। तो जो भी है उसमें अभी क्या हो रहा है, डेवलपमेंट के कामें बहुत ज़ोरों शोरों से आगे बढ़ रही है। तो इसमें यूएई जो प्लेस है दुबई, ये बहुत ही इंटरेस्ट दिखा रहे हैं ताकि यहाँ पर डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा हो सके। तो ये तो हो गई। और एक बड़ी सी न्यूज़ है कि फाइव लाख स्क्वायर फीट की प्लेस में एक बहुत बड़ी मॉल बनाया जाएगा, जो कि जो दुबई की जो टावर है, बुर्ज खलीफा जो टावर है, जो कंपनी बनाई है ईमार, ईमार जो कंपनी बनाई है, मैं बहुत यहाँ पर मैसी कर दिया हूँ, क्लियर करता हूँ। ईमार जो वहाँ पर जो ये कंपनी है जिन्होंने बुर्ज खलीफा जो बनाया है, उन्होंने इन्वेस्टमेंट करेंगे जम्मू कश्मीर में ऑलमोस्ट फाइव लाख स्क्वायर फीट का एक मॉल बनाने में, जो कि इंडिया में सबसे बड़ी मॉल हो सकती है। इसे भी पहले है बहुत जगह पे, लेकिन उस एरिया में पहली है, जम्मू कश्मीर में ये पहली होगा। ठीक है, तो साथ तो ये चीज़ आपको जान लेना है। जम्मू कश्मीर की जो गवर्नर है वो मनोज सिन्हा है, माफ़ करिएगा, जम्मू कश्मीर की जो गवर्नर है वो मनोज सिन्हा है। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि वहाँ के अभी जो लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है। ठीक है, होप आप सभी लोगों को पता ही होगा, बहुत ही आसान नाम है। तो ये थी जम्मू कश्मीर के बारे में। तो बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर, जो कि है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन जो चैम्पियनशिप हुआ है उसका कुछ हाइलाइट्स हैं जो कि यहाँ पर दिया हुआ है, जो कि ट्वेल्थ दिसंबर से लेकर नाइनटीन्थ दिसंबर तक हुआ था स्पेन में। तो इस इवेंट का कुछ हाइलाइट्स हैं जो कि आपको जानना है। इंडिया से जो मेंस सिंगल है उसमें रनर अप बने हैं श्रीकांत किदम्बी। इसके बारे में मैंने प्रीवियस जो Videos है वहाँ पर मैंने बताया है, माफ़ करिएगा, उसके बारे में मैंने बताया है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो मेन सिंगल में ये रनर अप बने हैं, विनर सिंगापुर के हैं, वो हमें जानकर ज़रूरत नहीं है, हमें मैक्सिमम इंडिया के बारे में ही चीज़ें पूछी जाती हैं एग्ज़ाम में, ठीक है। तो होप आप सभी को ये चीज़ें समझ में आ रही है। अगर आपको डिटेल में जानना है तो आप ये सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं। और बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर जो कि है सीसीआई यानी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। इन्होंने अप्रूव किया है एक्विजिशन करने के लिए कितना, 16.94 यानी almost 17% stake in IRB infrastructure by bricklayer investment. Okay, तो ये इन्वेस्टमेंट रिलेटेड है, तो ये आप चाहे तो इग्नोर कर सकते हैं, बट अगर हाँ आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो आप बेझिझक पढ़ सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि वो न्यूज़ उतनी इम्पोर्टेंट है। अब आप बोलोगे क्यों ऐड किया है, देखिए ऐड इसलिए क्यों किए हैं क्योंकि हर न्यूज़ इम्पोर्टेंट है, बट डिपेंड करता है कि हम लोग किस लिए पढ़ रहे हैं, कौन से एग्ज़ाम्स के लिए पढ़ रहे हैं। अगर आप बैंकिंग के लिए पढ़ रहे हैं तो आपको वो चीज़ें उतनी इम्पोर्टेंट नहीं है। अगर आप सेबी ग्रेड ए एग्ज़ाम्स के लिए पढ़ रहे हैं तो वो चीज़ इम्पोर्टेंट हो जाती है। ठीक है, जैसे कि ये भी एक न्यूज़ है जो कि एक्विजिशंस को लेके है, जैसे कि आईओसीएल यानी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, इन्होंने एक्वायर किया है 4.93% स्टेक कहाँ पर, इंडियन गैस एक्सचेंज इसमें। तो क्या ये आपको ssc उस सभी में क्या ये इम्पोर्टेंट है? नहीं। तो ये मैक्सिमम सेबी जो एग्ज़ाम होती है, सेबी ग्रेड ए जो ग्रेड ए एग्ज़ाम होती है इसमें इम्पोर्टेंट हो जाती है, और जो आरबीआई ग्रेड बी जो एग्ज़ाम होती है इसमें ये इम्पोर्टेंट हो जाती है, और जितने भी बैंकिंग टाइप के एग्ज़ाम होती हैं उसमें ये इम्पोर्टेंट हो जाती है। इस जितने भी ये न्यूज़ेस हैं, मैं ये अफेयर्स क्लाउड जो वेबसाइट है मैं वहाँ से ये सारी चीज़ें, अफेयर्स क्लाउड कहकर ये वेबसाइट है, यहाँ से मैं ये सारी डिटेल्स मैं लेता हूँ और आप लोगों को प्रोवाइड करता हूँ। ओके, तो ये थी न्यूज़। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के बारे में आपको जानना है तो जो चेयरमैन है श्रीकांत महादेव विजया, ये वहाँ के चेयरमैन है और हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली में। ओके, तो ये थी चीज़ इसके बारे में। और अगली न्यूज़ के बारे में हम लोग पढ़े तो एसबीआई ने एक्वायर किया है मॉनेटरी स्टेक किसमें, JSW cement for hundred crore via CCPS यानी कंपलसरी कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर। ये जो भी लोग मार्केट में रहते हैं ना, उन लोगों के लिए ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती है।
अब बात कर लेते हैं जे एस डब्ल्यू सीमेंट के बारे में। तो चेयरमैन है निर्मल कुमार जैन, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है। और बात करें स्टेट bank ऑफ इंडिया की, तो इसके जो चेयरमैन है दिनेश कुमार खारा, और हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है और इसे बनाया गया था 1955 में। ओके, तो होप आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी होगी। अगले बात करते हैं, सीसीआई ने अप्रूव किया है एक्विजिशन करने के लिए आ, क्या Air India stake by Tata Sons. ये तो न्यूज़ बहुत पुरानी हो गई है, बट क्या करें, हम लोग अभी बैकलॉग में चल रहे हैं, तो इसीलिए मैं जितने भी पास्ट जो कवरेज है न्यूज़ है वो मैं आपको कम कंटिन्यू कर रहा हूँ। इसी तरह हो सकता है कि हम लोग एक ना एक दिन लाइव में पहुँच जाएंगे। मैं ट्राई कर रहा हूँ कि अगले वीक तक यानी ट्वेंटी सिक्स जैन तक मैं करंट डेट पर पहुँच जाऊँ, यानी जितने भी बैकलॉग्स है वो मैं कंप्लीट करके मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, तो यहाँ पर क्या है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने अप्रूव किया है hundred percent of share holding of Air India Limited और Air Asia, Air India Express Limited और 50% stakes of Air Asia, sorry Air Asia आ रहा है, एयर इंडिया, इसे टाटा सन्स को देने के लिए। ओके, तो अभी जो टाटा सन्स है ये अभी एयर इंडिया की मालिक बन चुकी है। ओके, तो ये था न्यूज़। और टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड के बारे में आपको जानना है तो अभी इसके हेड एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है एन चंद्रशेखरन और हेडक्वार्टर्स है इसके मुंबई महाराष्ट्र में। ओके, इस न्यूज़ के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, जैसे कि आपको पता ही होगा जे आर डी टाटा जो कि वो पहले इंसान थे जो यानी Tata Air India, Indian Airlines, Air India को इस्टाब्लिश किए और बनाए। तो आपको मुझे बताना है कि कौन सी वो ईयर थी जब वो कौन सी ईयर थी जब एयर इंडिया को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नेशनलाइज कर दिया, तो ये आपको मुझे बताना है। बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर। डीआरडीओ के जो साइंटिस्ट है अतुल दिनकर राणे, इनको अपॉइंट किया गया है as a DG BrahMos aerospace limited. Okay, DG का मतलब कुछ नहीं, डायरेक्टर जनरल है। अब किस चीज़ का जो ब्रह्मोस एरोस्पेस लिमिटेड है इसके अभी डायरेक्टर जनरल बन चुके हैं कौन, डीआरडीओ के एक साइंटिस्ट है अतुल दिनकर जी, ये वो सर है। ओके, तो ये थी न्यूज़ यहाँ पर।
तभी ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड के बारे में आपको पढ़ना है तो डायरेक्टर जनरल जो कि अभी मैंने बताया कि अतुल दिनकर राणे जी बन गए हैं और इसकी हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली जो कि दिल्ली में है। ओके, डीआरडीओ के बारे में आपको पता ही होगा जी, सतीश रेड्डी यहाँ के एमडी एंड सीईओ हैं और ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आती है और इसका जो हेडक्वार्टर्स है वो भी न्यू दिल्ली में है। ओके, अगली न्यूज़ के बारे में बात करें तो पीवी सिंधु जो कि एक बैडमिंटन प्लेयर है, उनको फिर से री इलेक्ट किया गया है एज बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के एथलीट कमीशन एथलीट कमीशन के मेंबर। ओके, तो ये इनकी ये सेकेंड टर्म है जो कि 2025 तक ये चलेगी। सबसे पहले फर्स्ट टाइम इनको कब बनाया गया था? ये 17 में, 2017 में इनको फर्स्ट टाइम बनाया गया था as a member of W B B W F athletes commissioner, लेकिन अभी इनको एज अ सेकेंड टर्म फिर से अपॉइंट किया गया है। तो ये थी उनके बारे में न्यूज़ और इनके बारे में कुछ और आपको डिटेल जानना है आप यहाँ से जान सकते हैं। और badminton world federation athlete commission की बात करें तो जो इसके मेंबर्स हैं अभी पीवी सिंधु जो कि मैंने बताया, पीटर बेग्रिस बोल के एक है और क्रिस्टी ग्लिमो गिलमोर कहकर इसके मेंबर्स है। वाइस चेयर की बात करें तो वेले वेले लैंग कहकर एक इंसान है और मार्क जोबलर ये इसके चेयरपर्सन है। ओके, अगले न्यूज़ की बात करें तो bank ऑफ बड़ौदा जो कि अचीव की है top position in digital payments. आपको पता ही होगा अभी हम लोग क्या क्या यूपीआई पेमेंट्स करते हैं जो जो क्या है डिजिटली होती है। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो पेमेंट्स हुए हैं वो bank ऑफ बड़ौदा के हुए हैं। तो इनको टॉप पोजीशन हासिल किया गया, हासिल हो गया है डिजिटल पेमेंट जो कि 2020 और 2021 की जो फाइनेंशियल ईयर थी उसमें अभी तक कंप्लीट नहीं हुई, ये चेंज होती रहती है। ओके, तो bank ऑफ बड़ौदा के बारे में आपको कुछ जानना है, जैसे कि उसके मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ है संदीप चड्ढा जी और हेडक्वार्टर है वडोदरा गुजरात में। और इसके इसमें दो बैंक्स मर्ज हुए हैं और उन दोनों का नाम है विजया bank और देना bank, जो कि bank ऑफ बड़ौदा में मर्ज हो गए हैं। अगला न्यूज़ है दिव्या हेगड़े जो कि विन किए हैं UN women's award for leadership commitment. ये अवार्ड वुमेन्स अवार्ड जीते हैं कौन? दिव्या हेगड़े। ठीक है, दिव्या हेगड़े के बारे में अगर आपको कुछ जानना है तो आप बेझिझक यहाँ पर पढ़ के जान सकते हैं सारी चीज़ें। और ये थी न्यूज़। और ये मैडम जो है ये कर्नाटका से बिलोंग करते हैं।
तो आगे बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर, जो कि है आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड टाई अप की है किसके साथ? Clove Dental to offer OPD dental insurance. ये एक डेंटल कंपनी टाइप कह सकते हैं, हॉस्पिटल या कुछ कह सकते हैं। अ, इसके जो कस्टमर है उनको oral support, oral health support मिला जाएगा, यानी डेंटल इंश्योरेंस मिलेगा। किसके साथ? आईसीआईसीआई लोम्बार्ड एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी है, इसके द्वारा अभी ओपीडी सेवा मिल मिलेगी अगर आप डेंटल इंश्योरेंस करवाते हैं तो। ठीक है, तो ये क्लोव डेंटल कहकर एक इंस्टीट्यूट है, इनके साथ पार्टनरशिप किया है। आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के बारे में आपको जानना है तो यहाँ से आप जान सकते हैं। एमडी एंड सीईओ है भार्गव दास गुप्ता और हेडक्वार्टर है इसके मुंबई महाराष्ट्र में। अगले न्यूज़ बात करें तो मास्टर कार्ड ने पार्टनरशिप किया है गूगल पे के साथ for tokenization for card based payment. जो भी लोग कार्ड बेस्ड पेमेंट करते हैं उनको मास्टर कार्ड यानी मास्टर कार्ड के द्वारा कोई भी अगर पेमेंट करते हैं और वो भी गूगल पे के थ्रू, तो उनको एक टोकनाइजेशन मेथड को फॉलो करना पड़ेगा। अब ये क्या है टोकनाइजेशन मेथड, वो सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई है, आप चाहे तो डिटेल में पढ़ सकते हैं। मेरे हिसाब से ये इतनी इम्पोर्टेंट न्यूज़ नहीं है, बस आपको ये जानना है तो ये गूगल पे जो है ये और जो ये जो ट्रांजैक्शंस होती हैं वो कौन सी माध्यम के द्वारा होती है, जैसे कि यूपीआई। तो यूपीआई के बारे में आप थोड़ी सी चीज़ें जान लीजिए। और यूपीआई किसके अंडर में आता है, एनपीसीआई, इसके बारे में थोड़ी सी आप जान सकते हैं। ओके, तो अगले न्यूज़ के ऊपर बढ़ते हैं। केजीबी, केजीबी यानी कर्नाटका ग्रामीण bank, इन्होंने एक एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, किसके साथ? विथ केयर हेल्थ इंश्योरेंस। किस कारण? अब हेल्थ इंश्योरेंस से जाहिर सी बात है to offer health insurance product. तो ये भी न्यूज़ उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आप लोग ये जान लीजिए कर्नाटका ग्रामीण bank के बारे में। इसके हेडक्वार्टर से कर्नाटका बल्लेरी में और chief executive officer Nandini K R, जो कि एक रिटायर आईएएस है। ओके, अब केयर हेल्थ इंश्योरेंस के बारे में बात करें तो इसकी एमडी एंड सीईओ है अनुज गुलाटी और हेडक्वार्टर से इसके गुड़गांव हरियाणा में। ओके, अगली बात, अगली न्यूज़ के ऊपर हम लोग बात करें तो एनपीसीआई, जो कि अभी मैंने बताया कि उसके बारे में आपको जानना है, एनपीसीआई ने टाई अप किया है किसके साथ? Udemy business to upskill its employees. जाहिर सी बात है एनपीसीआई में जो लोग भी काम करते हैं एम्प्लॉयज़, उनको अभी क्या दिया जाएगा, यूडेमी की कुछ कोर्सेस होती हैं जो कि बिजनेस यानी प्रो वर्जन होती है, उसके कोर्सेस को एक्सेस मिलेगा एनपीसीआई के जो एम्प्लॉयज़ है उसमें।
ये किस लिए किया जाता है? जाहिर सी बात है टैलेंट डेवलपमेंट के लिए किया जाता है, जो स्किल्स है उसकी डेवलपमेंट के लिए ऐसे प्रोग्राम्स लिए लाए जाते हैं। ओके, तो होप आपको ये न्यूज़ अच्छी लग रही होगी। अम, अग-, अगली न्यूज़ के बारे में बात करें तो नीति आयोग और U N W F P यानी United Nations World Food Programme, इन दोनों ने मिलकर एक एम ओ यू साइन किया है। किस चीज़ का? एस ओ एम ओ यू नहीं है ये, एस ओ ई है, यानी स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट इन दोनों ने साइन किया है। किस चीज़ के लिए? Mainstream millet and support India in knowledge exchange, यानी जो अब देखिए यहाँ पर इसके बारे में पूरी डिटेल में दी हुई है। यानी अब देखिए ये जो फूड, अ, जो प्रोग्राम होती है इसमें जो नॉलेज एक्सचेंज करने के लिए मिलेट्स के साथ, मेन स्ट्रीम मिलेट्स और सपोर्ट इंडिया, अ, इन दोनों के साथ नीति आयोग और वर्ल्ड फूड और, अ, प्रोग्राम इन दोनों ने, अ, मिलकर साइन किया है ताकि नॉलेज एक्सचेंज अच्छी तरह से हो। ओके, तो ये थी इस न्यूज़ के बारे में। अगली न्यूज़ के बारे में हम लोग बात करें तो इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर, सॉरी माफ़ करिएगा, इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर है उनको, उन्होंने, अ, एस जयशंकर, उन्होंने तजिकिस्तान के जो एफएम यानी finance minister, sorry foreign minister हैं सिरोजुद्दीन मोहरुद्दीन, इन्होंने साइन किया है अग्रीमेंट्स ऑन डिप्लोमेटिक ट्रेनिंग। यानी अब इन दोनों के बीच में एक डिप्लोमेटिक ट्रेनिंग होगा जिसके लिए इन दोनों ने मिलकर एक, अ, अग्रीमेंट साइन किया है। ओके, तजिकिस्तान के बारे में आप लोग यहाँ से पढ़ सकते हैं, जैसे कि कैपिटल है दुशानबे, करेंसी है तजिकिस्तान सोमानी और यहाँ के प्रेसिडेंट है एमोमाली रहमान। ओके, तो ये थी न्यूज़। अगली न्यूज़ के ऊपर हम लोग बढ़े तो वो है जी आई एस यानी, अ, जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम। इसके बेस्ड एक atomic, automatic water supply system बनाने की बात चल रही है। तो ये इंडिया की फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड बनेगी, यानी ये पहली चीज़ बनेगी जो कि इंडिया में लॉन्च की जा रही है राजनाथ सिंह के द्वारा। ओके, तो इसके बारे में जाहिर सी बात है यही कहूँगा कि इसके बारे में आपको डिटेल में यहाँ से आपको मिल जाएगा, बट ये चीज़ उतनी इम्पोर्टेंट नहीं है। या फिर आप ये पकड़ सकते हैं कि इंडिया की पहली, अ, जो ऑटोमेटिक वाटर सप्लाई सिस्टम है वो राजनाथ सिंह के द्वारा लॉन्च की जा रही है। बट हाँ, ये इम्पोर्टेंट हो जा रही है कि ये कहाँ पर लॉन्च की जा रही है। तो ये एक सेकेंड होल्ड करिएगा। हम्म, तो ये लॉन्च कहाँ होगा? ये इंडिया में होगा। इंडिया में कौन सी जगह अभी यहाँ पर ये डिफाइन, डिफाइन तो किया नहीं हुआ है। अगर वैसा कुछ न्यूज़ अगर मुझे मिलता है तो मैं ज़रूर आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, मल्टीनेशनल एक्सरसाइज पैनिक्स ने इनॉग्रेट किया है कहाँ पर? पुणे महाराष्ट्र में। किस लिए? कंप्राइजिंग बिमस्टेक नेशन। अब ये बिमस्टेक नेशन क्या है इसके बारे में आप लोग पहले जानना है। बिमस्टेक क्या है? एक्रोनिम है किस चीज़ का? Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economical cooperation. इसमें कौन-कौन सी वो कंट्रीज आती हैं, यानी, अ, यानी इनसे इसमें कौन से कंट्रीज पार्टी, अ, मिलते हैं, मिल के बनी है? Seven South Asian and South East Asian nation से, जैसे कि बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। ये वो सात कंट्रीज हैं जो मिल के, अ, बिमस्टेक में आते हैं। तो इन्होंने क्या हुआ है अभी मल्टीनेशनल एक्सरसाइज पैनिक्स 21 को इनॉग्रेट किया है। अब ये पैनिक्स क्या होता है ये अब आपको जानना है। ये थर्ड एडिशन है, मल्टीनेशनल थर्ड एडिशन है। ओके, तो ये थर्ड एडिशन है, बस इतना ही आपको जानना है। ये पैनिक्स इनॉग्रेट किया गया है पुणे में बिमस्टेक नेशन के द्वारा। बिमस्टेक के बारे में अगर आपको जानना है तो वहाँ के अभी सेक्रेटरी जनरल है तेंजिन लेकपल और इसके सेक्रेटरिएट है ढाका बांग्लादेश में। ओके, तो इसी के साथ हम लोग आज की न्यूज़ यानी, अ, कंप्लीट कर चुके हैं। Current affairs की जो न्यूज़ है वो हम लोगों ने कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और जो भी ज़रूरतमंद बच्चे होते हैं उनको आप ये वीडियो शेयर कर रहे हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं और पूरी वीडियो को देख रहे हैं तो आप इस वीडियो को, इस चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। और एक ख़ास बात, अगर आपको इस पीडीएफ यानी इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ का, जहाँ पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ और साथ ही साथ इससे पहले जितने भी Videos हुए हैं उसके भी मैं पीडीएफ्स वहाँ पर प्रोवाइड कर देता हूँ। तो अंत में कहना चाहूँगा thank you और मिलते हैं कल के वीडियो में, यानी अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।